दोस्तों, आप सभी का सवागत है, तोड़े वी आर गोईंग तू रीड दे पोयम, दे राइम अफ दे एंसेंट मेरिनर, एन इस देटन बाइ, सेम्यूल टैलर कॉलरिच, तो चलो, स्टार्ट करते हैं, इंट्रेस्टिंग पोयम, दे राइम अफ दे एंसेंट मेरिनर, तो दे राइम अफ दे एंसेंट मेरिनर एक क्लासिकल पोयम है, और एक तरह से यह एक बेलाड है, बेलाड पोयट्री यूजवली इंक्लूड्स आर्केइक वर्ड्स एंड स्पेलिंग, आर्केइक वर्ड का मतब होता है, एंसेंट, पुराने शब्द, तो इस पोयम को जब आ पढ़ने और सुनने में मिलेगी, तो इसके मतलब जो है, मैं पढ़ाता समय, आपको बताता जाओ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पोयम, The Rhyme of the Ancient Mariner, एंसेंट का मतलब होता है, ओल्ड, यहाँ पर, यह पोयम अपने कोर्स में दो भागों में दे रखिए, पार्ट वन और पार्ट तो हम स्टार्ट कर रहे हैं इसका पार्ट वन, इट इस एन एंसेंट मेरिनर, यहाँ एक एंसेंट मेरिनर है, यहाँ एक बुड़ा नाविक है, and he is stoppeth one of the three, और वह एंसेंट मेरिनर, तीन आदमी जा रहे थे, तीन में से एक जने को रोक लेता है, stoppeth का मतलब होत सब्सक्राइब रोकशन तो ऐंसे इन इसाधीर मेरिनर रहता लेनाट तो एंसे आदमीं में से एक आदमी को perfect लेता हैं तो वह पिर पोडिक्टे टीन लेम व्य कर दोन तीन उकला मेंometer हम उनन पूट वह प उसका पूर। चारह मेरिनर को रोक लेता है, बुढ़ा नाविक, बुढ़ा सेलर, जब उन्हें, ओल्ड सेलर, जब उन्हें रोक लेता है, एक जने को रोक लेता है, तब वह पूछता है, बाय थाए, लॉंग ग्रे बियर्ड एंड ग्लिटरिंग आई, है, लॉंग अर्थाद लंबी, ग्रे और बुरी डाड़ी वाले, दिलिटरिंग आई, अर्थाद चमकती, और चमकीली आँखो वाले, इसा जो वो वेडिंग गेस्ट होता है, वो एंडियन के मेरिनर से पूछता है, कि तुमने मुझे क्यो रोका है, और रिक्वेस्ट करता है, रिक्वेस्ट करते हुए क्या कहता है, The bright room's doors are opened wide कि दूल्धे के घर के दर्वाजे खुले हुए हैं सामने And I am next of king यहां पे king का मतलब होता है कि members of your family मतलब उसका एक रिष्टेदार है कि मैं एक उसका रिष्टेदार हूँ और दूल्धे के घर के दर्वाजे खुले हुए हैं और मुझे शादी अटेन करने जाना है इसलिए तुम मुझे यहां से जाने दो यहां रिक्वेस्ट करता है वेडिंग गेस्ट, ancient mariners The guests are met कि सारे guests जो हैं वो इखटे हो गई है The feast is set और जो दावत है जो party खाने पीने की होती है वो party भी set हो गई है He holds him with his skinny hand इस sentence में He जो है वो तो ancient mariner है और Him जो है वो wedding guest है wedding guest इसलिए शादी का महमान या शादी में जाने वाला महमान He holds him with his skinny hand तो ancient mariner जो है वो अपने दुबले पतले हाथ से उस ancient mariner को पकड़े रखता है Sorry जो ancient mariner है वो wedding guest को अपने दुबले पतले हाथ से पकड़े रखता है और कहानी चालू करता है There was a ship What he What का मतला है Sad ancient mariner बोलता है There was a ship एक जहाँच था इतना ही बोलता है उसके बाद wedding guest जटके से हाथ को छुडा लेता है और उसकी कहानी एक ही लाइन शुरू हो पाती है क्या कहता है wedding guest चलिए सुनते hold off unhand me grey beard loon aptunes his hand dropped he तो वो बोलता है hold off मतलब unhand me मुझे छोड़ दो भूरी डाड़ी वाले loon loon मतलब पागल ए भूरी डाड़ी वाले पागल तुम मुझे छोड़ दो एसा के कि जटके के साथ aptunes का मतलब होता है his hand dropped he वह अपना हाथ वहां से छुड़ा लेता है मतलब wedding guest ancient mariner से अपना हाथ छुड़ा लेता है he holds him with his glittering eyes लेकिन ancient mariner जो है वह wedding guest को अपनी glittering eyes मतलब चमकदार आखों से और चमकिली आखों से उसे hold करके रखता है अर्थाथ पकड़े रखता है हाथ से जो hold कर रखा था वह तो छुड़ जाता है जो wedding guest को ancient mariner ने हाथ से पकड़ रखा है उसकी हाथ की पकड़ से तो वह छुड़ जाता है लेकिन जब उसकी आखों का जो hypnotize करने का तरीका होता है या सम्मोहित करने का जोज का तरीका होता है उस आखों की जो पकड़ होती है उससे wedding guest छुड़ के जा नहीं पाता है और वहीं धुका रहता है The wedding guest stood still अब भी भी wedding guest वहाँ पर still 38 स्थिर खड़ा है and listen like a three years old child और तीन साल के छोटे बच्चे की तरह उस ancient mariner की बाद कहानी सुन रहा है The mariner hath his will mariner की इच्छा है वो पूरी हो जाती है hath हो रहा है है मतलब यहाँ पे head तो mariner की इच्छा है वो desire है वो पूरी हो जाती है अरथा wedding guest को रूपना चाता था और wedding guest वहाँ पे रूप गया है The wedding guest sat on a stone और wedding guest एक पत्थर पर बेट जाता है तो यह भी हमको याद रखना है कि wedding guest कहाँ बेट जाता है एक stone पे एक पत्थर पर बेट जाता है He cannot choose but here अब wedding guest के पास कोई चारा नहीं है कोई दूसरा option नहीं बट ही है उसको सुनना ही है उसको वहाँ पे बेट के आप सुनना है जो कि वो उससे उसकी जो बेटरिंग आइस है उसकी जो चमकती आँख है उससे उसने wedding guest को रूप लिया है तो he यहाँ पर he cannot choose but here में जो he है वो wedding guest है तो expect होते हैं उसने अख सक पूचा जाता है and the suspect on the ancient man और वह ancient man है वह ancient mariner है वह बोलता है the bright-eyed mariner चमकीली आपको वाला mariner बोलता है क्या बोलता है तो पहले एक line बोली थी अब उस line का जो अगला भान है अब वहाँ पे बोलेगा इसी बीच सब दूसरी बात चीत हुई कि वह कैसे चोड़ाता है कैसे रोक लिता है तो कहानी वापिस continue करता है ancient mariner और कहता है the sheep was cheered जहांच में जो भी सब लोग थे जब हमारा जहांच जा रहा था तो जहांच बहुत ही खुश था सब लोग बड़े प्रसंद थे the harbor cleared और समुद्र का जो किनारा था वह किनारा भी बड़ा clear था साफ था कुछ दून लगेरा नहीं चाही कोई थी Mary Lee did drop और हम खुशी से जो सागर था या जो सी था उसमें खुशी-खुशी drop होए थे उत्रे थे जहां लेकर करे Below the Kirk Kirk का मतलब Macko यहां पर search हम search के नीचे से गुजरे थे Below the hill और एक hill के नीचे से भी हम गुजरे थे Below the lighthouse top और lighthouse top जो है हम बड़े नीचे से भी गुजरे थे यहां पर below लिखा kırk और hill ये उचे थे और जिस जगह से वो जा रहे थे वो जगह नीची थी The sun came up on the left सूरज left side से उगता है Out of the sea came in यहां पर ही सूरज के लिए और sun के लिए दे रखा है कि सूरज जो है और जो sun है वह समुद्र में से निकलता है ये सा दिखाई देता है and shone bright और चमकता है and on the right और right side में went down वापिस set हो जाता है went down का मतब यहाँ पे set है अस्त हो जाना है set into the sea और ऐसा लगता है कि सूरज है वो समुद्र के अंदर चला गया है अर्था set हो गया है अस्त हो गया है higher and higher every day till over the mast at noon और सूरज रोज बहुत उंचा जाता है और जब noon का time अर्था दोपर का समय होता है तो जहाँज का जो mast होता है मतलब जहाँज की जो कपड़े वाला जहाँज होता है जिसमें बहुत बड़े बड़े पाल लगे होते है उस जहाँज के अंदर बीच में एक बहुत बड़ा खंबा होता है तो वह खंबे को जो हम सीधाक सीधा स्टेट होता है उसको हम mast कहते है और जब दोपर का समय होता है नून का समय होता है तो जो सूरज होता है वह खंबे की ठीक उपर दिखाई देता है The wedding guest here beat his breast wedding guest अपनी चाती पीट लेता है for he heard the loud bass song क्योंकि उसो bass song का यहाँपर मतलब है a musical instrument जब wedding guest को एक musical instrument की आवाज सुनाई देती है जो कि शादी में बज रहा है तो wedding guest को वापिस से वह याद आ जाता है और वह अपनी चाती पीट लेता है अदब दुखी हो जाता है beat his breast तब चाती पीट लेता The bride had passed into the hall दुलहन जो है उसकी hall में entry हो चुकी थी अर्थाज शादी का सीन हमको बताय जा रहा है कि दुलहन की जो है वो शादी के hall में entry हो चुकी थी head मतलब यहाँपे head है red as a rose is she और वो दुलहन जो है वो लाल गुलाब जैसी है यहाँपे simili का use किया गया है as a rose nodding their heads before her goes the merry mistreles nodding their heads जो भी यह music बजाने वाले हैं वो अपना सीर जो है वो nodding कर रहे है nodding कर रहे मतलब सीर को जुकाना, respect करना, welcome करना तो दुलहन की जो शादी है उसके अंदर जो भी यह mistreles ही है mistreles ही का मतलब होता है singer and musician, तो singer और musician जो है वो शादी में आये हैं उनको खुश करने, तो वो जो हर अर्थात यहां पर bride है, दुलहन है तो उसके सामने सीर जुखा कर उसको respect देते हैं, उसको greet करते हैं, उसको सम्मान देते हैं the wedding guest, he beat his breast, wedding guest ने अपनी छाती पीट डाली yet he cannot choose but here, लेकिन फिर भी वो वहां से जाना ही सकता था उसे वो सुनना ही था, मतलब ancient mariner जो भी जहाज के बारे में कहानी सुना रहा है, शीप के बारे में जो कहानी सुना रहा है उस कहानी को पूरा उसे सुनना ही था, और हमको भी सुनना है क्योंकि इसमें आगे क्या है वो, हम जैसे पढ़ेंगे तो ही पता चले है तो इस प्रकार से जो ancient mariner है वह बोलता है और वह चंकीली आँखवाला जो mariner है अर्थाज जो seller है, जो nawik है, वह बोलता है क्या बोलता है, वह आगे इंवल्टेट में दे रखा है अड नाव दे स्टॉर्म ब्लास्ट केम and he was titanious and strong अब storm blast मतल chegou तूफान होता है वह दमाका करता हुआ, आता है इंवाज लिए रखा है, वह पर श्टॉर्म के लिए दे रखा है was titanious, tiranious का मतल होता है, क्रूवल तो तूफान जो है वह बहुत जोर से आता है blast करता हुआ, दमाका करता हुआ आता है वो बुरी तरीके से जहांच को टक्कर मार रहा है, स्टॉर्म. He struck with his overtaking wings and chest us south alone. His struck का मतलब टक्राना होता है, overtaking wings, wings का मतलब तो पंक होते हैं and chest का मतलब पीछा करना होता है. तो अब पूरी दो लाइन का मतलब समझते हैं. He struck with his overtaking wings, वह अपने पंकों से, मतलब जो ये तुफान है, वो ऐसा लग रहा है जैसे कि बहुत बड़े उसके wing हैं, पंक हैं और बंकों से हमें टक्कर मार रहा है, टक्कर मार के हमारा पीछा कर रहा है, chest कर रहा है हमको, और हमको south में ले जा रहा है, मतलब south direction में धक्का लगा करके जो है वो तुफान जो है वो इस जहांच को ले जा रहा है, शीप को ले जा रहा है, with slopping mast and dipping probe, प्रो का मतलब होता है front part of the ship, जहांच का आगे वाला हिस्सा, तो जब पीछे से तुफान धक्का दे रहा है, तो जहांच का आगे का हिस्सा बार बार जमीन में क्या हो रहा मतलब डुक्किया लगा रहा है, यसे जहांच हिल दूल रहा है, तो उसका mast है वो भड़ा हिल दूल रहा है, मतलब स्लोप में जा रहा है, इसलिए यहांपे slopping word लिखा हुआ है, with slopping mast and dipping probe, as who pursued, with yell and draw, यहांपे pursuit लिखा है, pursuit का मतलब होता है chest करना, मतलब पीछा करना, तो त दूफान की यह आवाज है, जोर-जोर से आवाज करते हुए, दूफान हिपर जहांच का पीछा कर रहा था, still treats the shadow of his foe and forward bends his hand, तो एक ताकतवर दुश्मन की तरह, foe का मतलब होता है दुश्मन, एक ताकतवर दुश्मन की तरह लगाता है, वो हमारे साइक, हमारे साथ में बढ़ रहा था, और एक शेटो की रूप में मतलब हमारी साथ में परचाई की रूप में चल रहा था, and forward bends his head, और अपना जो सिर है वो आगे की तरफ जुकाता जा रहा था, बढ़ाता जा रहा था, और तूफान हमको आगे की तरफ लेते हुए जा रहा था, the sheep draw fast, तूफा के अंदर लेहरे और तुफान आएगा, तो जहाँ भी उसी speed से उसके अंदर बहता चला जाएगा, तो इसलिए लिखा है, the sheep draw fast, sheep बहुत तेजी से चला, loud reward the blast, और जोर जोर से reward मतलब गरजना करना, blast मतलब धमाके होना, हवा और पानी की तक्कर लगती है, जहाँ से, तो उ Southward A, we fled, A का मतलब में है continue, और हम continue south की तरफ जाते ही जा रही थे, यह हमारा जो sheep था, वो south की तरफ ले जाया जा रहा था, किसके दवारा, storm के दवारा, and now there came both mist and snow, और अब तो mist अर्थात कोड़ा और snow अर्थात बर्फ, यह भी हमारे सामने आ गए थे, it grew wondrous cold, और wondrous का मतलब होता है terrible, बहुत बुरी ठंड भी अब लगने हमको लग गई थी, and ice mist high came floating by, और ice मतलब बर्फ के बड़े बड़े टुपड़े जो थे, वो floating अर्थात तेर रहे थे, और mist high का मतलब होता है, बर्फ के टुपड़े इतने बड़े बड़े थे कि जहांच की बीच में वो जो बड़ा थंबा होता है, मैस्ट होता है, उतने उचे उचे जो बर्फ के टुपड़े थे, वो पानी में floating कर रहे थे था, तेर रहे थे, और वो कैसे दिख रहे थे बर आइस के जो टुपड़े थे, बड़े-बड़े बर्फ के पाहड थे, वो पानी में हमको दिखाई दे रहे थे, एंड थू दे ड्रिफ्ट्स, the snowy cliffs did send a dismal sheen, drift का मतलब यहां पर है, floating ice, तेरता हुआ बर्फ, और snowy cliffs का मतलब होता है, बर्फ की चोटी, dismal का मतलब होता है, मन्हूस, fatal, and sheen का मतलब होता है, brightness, तो अब हम समझते हैं, and through the drift and the snowy cliffs, बर्फ की तेरती चट्टानों पर, मन्हूस जमग दिखाई दे रही थी, nor shape of man or beast, we can, k-e-n-can का मतलब c है, हम पर देख पाना, ice was all between, तो nor shape of man, न तो कोई आदमी महाँ पर दिख रहा था, nor beast और नहीं कोई जानवर महाँ पर दिख रहा था, we can, हम सिर्फ देख सकते थे, ice was all between, सब तरफ हमको बर्फ ही बर्फ, दिख रहा था, ice was here, the ice was there, the ice was all around, ice यहाँ पर भी था, ice वहाँ पर भी था, और सब तरफ बर्फ ही बर्फ था, it cracked and growled, बर्फ कूटता था और आवाज होती थी, and growled and howled, तो यह भी आवाज ही है, रोड और howled, like noises in swooned, swooned का मत्दब होता है, voice of unconscious person, जैसे कोई विप्ति बेहोश होता है, और गर्रान की और खर्राटे की आवाज करता है, वेशी ही आवाज हो रही थी, जब बर्फ तूट रहा था तब, तो बर्फ के तूटने को compare किया गया है, बेहोशी में निकलने वाली आवाज से, तो like यहाँ पर निखा है, तो यह भी एक तरह से similar का example है, at length did cross an albatros, तो कुछ दूरी पल हमारे को एक albatros दिखा, through the fog it came, यह albatros है वो धुंद में से, fog में से आया था, albatros एक समुद्री पक्षी होता है, जो समुद्र में, समुद्र के इलाग्रों में रहता है, as it had been a Christian soul, समुद्र में जब हमको कुछ नहीं दिखना था और albatros दिखा, तो हम बड़े खुश हो गए, और हमको एक Christian soul लगा, Christian soul का मतलब एक सच्चा Christian या एक पवित्र आत्मा, जैसा हमको मेसूस हुआ, जब हमने albatros को देखा, तो albatros हमारे लिए एक बहुत लगी था उस समाई, कि जब हम तकलीप में फसे हुए थे, प्राबलम में थे, तब हमें Christian soul albatros दिखा, और हम खुश हुए, we held it in the God's name, और हमने भगवान के नाम पे उस albatros का स्वागत किया, we held, held मतलब welcome करना, स्वागत करना, तो we held हमने albatros का स्वागत किया था, ये पूरा past tense के अंदर इस जो poem है, उसको पूरा past tense में लिखा गया है, ये एक story है, तो हम समझ सकते कि कोई incident जो भी describe कर रखिये पहले हो गई है, तो उसको past tense में लिखते हैं, तो ये आपको समझ के रखना है, जगह जगह यहां पर जाबे भी subject होगा, आपको past tense में लिखा, तो हमने albatros का क्या किया, स्वागत किया, क्योंकि हम तकलीफ में थे, उस समय हमको दिखा था, इसने वह फूड खाया, जो इसने जिंदगी में कभी भी नहीं खाया था, एंड राउन एंड राउन इट फूड और वह हमारे चारो तरफ उड़ा, फूड उड़ा, फूड़ मतलब उड़ा, अर्थाथ जो जहां चलाने वाला होता है, वो हमको स्टीर करके अर्थाथ हमको उस जगल से निकाल करके ले गया, अर्थाथ एलबेट्रोस के आने से हमारी समस्या थोड़ी कम हो गई, आगे जो पहाड, बरफ का पहाड था वो तूट गया और तूट जाने के बाद में हम आगे की दरफ निकल पड़े, and good south wind sprung up behind, sprung का मतला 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 है, अचानक से चलने लग जाता, तो अच्छी south wind जो थी, वह पीछे चलने लग गई, तो good south wind का मतलब बता है यहाज जिससे कि जहाज आसानी से चल सकता है comfortably चल सकता है और जो storm था वो good south wind नहीं था उसके करणा से जहाज को तकलीफ हो रही थी जहाज का movement disturbed हो रहा था The albatros did follow और albatros हमारे पीछे पीछे चल रहा था Every day for food or play came to the mariner's holo holo h ko double a ro, holo का मतलब यहाँ पे किसी को shout करके बुलाना मतलब किसी को बुलावा देना Every day for food or play रोज खाने के लिए और खेलने के लिए mariner जो थे वो albatros को वहाँ पे बुलाते थे जो में हमारे यह बहूत लकी होता है उसको बार वर अपने साथ में बुलाते हैं और पास अधिफने बीठाते तो albatros के लिए लकी था उस समय अच्छा था इसलिए वो albatros को बार बार बुला देते थे और उसको खाना देते थे और वो albatros वहाँ जाना लेडता था तो कोहरे में बादल में सब समय में वह आता था वहाँ पे अलबेट्रोस और मेस्ट पर और उसकी रस्यों पर बेट जाया करता था तो पर्चड़ का यहां पर मतलब है set on the edge of something कहीं पर किसी चीज के किनारे पर बेट जाना इट पर्चड़ फॉर वैस्पर्स नाइन वैस्पर्स नाइन का यहां पर मतलब है a fixed time everyday तो जी एक fix समय पर आता था और वहाँ पर क्या करता था वह आकर के बेठा करता था कहां पर जो mast होता है उसकी रस्या होती है पहां पर यह बेठ जाया करता था उसका आने जाने का भी fix समय हुआ करता था whilst all the night through fog smoke white glimmered the white moonshine तो पूरी राल बेठता था धून में भी मेठा रहता था सफेग चांदी में चमकता रहता था और इस तरीके से एलवेट रोज रोज आना जाना मापे करता रहता था और हमारा जहां भी बहुत अच्छे तरीके से चल रहा था क्योंकि good south wind है अच्छी south ह वो चल रही थी अब मेरिनर को जो वेडिंगेस्ट है वो कुछ कहता है God save थी ancient मेरिनर फ्रॉम दो finds and that plague थी दस अब यह बोलता है God save थी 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 का मतब होता है U और finds F-I-E-N-D-S finds का मतब होता है बुरी आत्मा है P-L-A-G-E plague का मतब होता है Trouble कि भगवान तुम्हें तक्लीफ देने वाली उन बुरी आत्माओं से बचाए है Hey ancient मेरिनर तुम्हें भगवान बुरी आत्माओं से जो तक्लीफे देती है उनसे बचाए है Why look as thou saw लेकिन तुम इतने उदास क्यों दिख रहे हो ancient mariner ऐसा पूछते है उससे तब ancient mariner कहता है ancient mariner उदास होता है तब ancient mariner उदास क्यों हो गया है ऐसा पूछते है तब ancient mariner कहता है With my crossbow I shot the albatros मैंने अपना crossbow अर्था छोटा धनुषबाण लिया और उस albatros को shot अर्था shoot की second for me मनने उसको shot कर दिया अर्था उसको दनुषबाण से मार दिया तो हमारे जी एक question है कि ancient mariner ने इतना अच्छा जो दुका हुआ पड़ा था वो भी चलने लगया था जिस albatros के कारण से good south wind आई थी उस albatros को ancient mariner ने क्यों मार दिया अपने cross rose का मतलबत है छोटा तीर कमान तो छोटे तीर कमान से उस albatros को ancient mariner ने क्यों मार दिया यह question आपके और हमारे सब के mind में है इसका जो जवाब है वो हम जो next second इसका part पढ़ेंगे तो पता चलेंगे पार्ट वन में हमने पढ़ लिया था कि albatros जो था वो एक bird था और ancient mariner का जो जहांच जारा था जहांच में किसी कारण से तूफान वगेर आ गया था तो control से नहीं था जहांच तो जो albatros bird आता उसके कारण से पुरा जहांच सही विवस्तित चले लग जाता है लेकिन फिर भी ancient mariner है वो albatros को अपने cross low से अर्था दनुषबान से तीर कमान से उसको मार देता है तो part two अब हम पढ़ते हैं वह जो सूरज है वह left side में जाकर के समूद्र में डूप जाता है अर्था set हो जाता है अस्त हो जाता है ऐसा बता है और अच्छी south wind जो है वह अभी भी हमारे पीछे चल रही है मतलब albatros मर गया है albatros को मार दिया गया है फिर भी जहां अच्छी तरीके से चल रहा है but no sweet bird did follow लेकिन अब वह sweet अर्था प्यारा मीठा पक्षी जो है वह हमारे पीछे पीछे नहीं आ रहा है क्योंकि उसको ancient mariner ने मार दिया है nor any day for food or play न तो वह खाने आता है नहीं खेलने आता है came into the mariner's fall mariner के बुलावे पर अब वह बर्ड कभी भी नहीं आता है अर्था नहीं आता था पास्टेंसे and I had done hellish thing मैंने बहुत बुरा काम किया है आई यहां पर ancient mariner के लिए है ancient mariner बोलता है I had done hellish thing मैंने बहुत बुरा काम किया था and it would work am warm am का मतलब होता then warm मतलब sorrow ancient mariner केता है कि मैंने बहुत बुरा काम किया था और इससे उनको बहुत दुख होगा मेरे दूसरे जो साथी बगएर है उनको बहुत दुख होगा तो उसके माइड में यह है कि एक इसको मार दिया है वो मैंने एक सिंग कर दिया एक पाप कर दिया है ऐसा मों मैसूस कर रहा है it would become the reason of their sorrow all those who were in the sheep तो जो भी छीप में थे वो उनको तकलिप भी हो सकती है ऐसा ancient mariner कह रहा है कि मैंने उस बर्ड को मार दिया है for all ever, ever का मतलब है set firmly, मतलब बहुत ही firm होके मजबुत के साथ में कोई चीज़ कहना कि मैंने यह कर दिया है for all ever, I had killed the bird, मैंने उस पक्षी को मारा है ancient mariner कहता है कि मैंने उस पक्षी को मारा है, मैंने उस पक्षी को मारा है ऐसा कहता है that made the breeze blue blow जिसके करण से यह अच्छी हवा, breeze मतलब बढ़िया हवा चल नहीं थी उसी bird को मैंने मार दिया है ऐसा बोलता है, air rich said that the bird slay, that made the breeze blue तो बुड़े नाविक को वो कोसने लगते हैं, बला बुरा कहने लगते हैं air rich इस तरह से उसका मतलब है कि बला बुरा कहना और कहते हैं कि जिस bird के करण से अच्छी हवा चली थी उस bird को इसने मार दिया है ऐसा उसको कहते हैं नोर डिम नोर रेड न तो डिम है और नहीं रेड है लाइक गॉड़ सन है और भगवान लाइक गॉड़ सन है दे गलोरियस सन अप्रिस्ट तो चमकतार जो सूरज है वो अप्रिस्ट मतलब उगता है रोज की ही उगता है और चमकता हुआ दिखाई देता है न तो जादा लाल है नहीं डिम है अर्था मीडियम है अच्छा है तो जब बर्ड को मार दिया उसके बाद भी जहांच के कोई फरक नहीं पड़ रहा है तो दूसरे जो मेरी नर है वो सब कहते हैं कि देन आल एवेड सभी ने फर्मली कहा अच्छे तरीके से कहा जोड़ दे के कहा I had killed the bird that brought the fog and mist कि मैंने उस बर्ड को मार दिया है जो fog और mist लाया था अब था धुन्द और पहरा जो bird लाया था उस bird को मैंने मार दिया है ऐसा सभी दूसरे जो मेरी नर है वो भी कहते हैं It was right हाँ ये अच्छा काम किया इस bird को मार दिया ना ये बढ़िया काम किया ऐसा सब लोगोंने कहा sad they मतलब उन्होंने कहा such birds to slay अरे ऐसे bird को तो मार ही देना चाहिए that bring the fog and the mist तो जो bird है वो fog और mist लाता है ऐसे bird को तो मार ही देना चाहिए तो ancient vineyard उन्हें अच्छा काम किया उस bird को मार दिया बहुत बढ़िया काम किया तो दोस्तों इस दुनिया के अंदर हमेशा यह चीज याद रखने की है कि संसार में लोग कभी भी एक ही तरह की बातनी कहते हैं जब उनको कोई चीज अच्छी लगती है तो उसके बारे में अच्छा बोलने लग जाते हैं और अगले इशन वो चीज़ा के लिए तकलीफ देने लग जाती है तो उसी चीज़ को खराब कहना भी चालो कर देते हैं तो यहां पर एंसेंट मेरीनर के साथ भी ऐसा ही हुआ है एंसेंट मेरीनर को पहले तो वो पोस रहे थे दे फेर ब्रीज ब्ल recursos दे वाइट फ्रॉं मनें जांग बना जहांग बनां तो जब जहांग चलता है तो पी जांग की तरफ जलतल Oxe अच्छी हवा चलता ही तो जांग यहां बन रहे थी aura driven फोलो फॉलोट फॉलोट फ्री में फॉर अख दान यहां पर elli diplom वैसे भी बिस ब्ल्यू यहां लिखा है वाँ पर भी इलिट्रेशन है इस एक इफेक्ट है तो अच्छी हवा चल रहे ही थी सफ़ेज जहाद्ज बन रहे थे जहाज के चलने से लकीर बनती है जहाज के वीचे उसके लिए लाइन देखिये Fire of Frosty We were the first that ever burst और हम ही लोग थे जहां तो पर उच जग पर हमने एंट्री की थी इन्टु दल साईट सी उसाईट सी के अंदर हम ही लोग वहां पर एंट्री कर रहे थे, burst करना मत्व, एंट्री करना वहां पर जाना Down dropped the bridge, the shell dropped down लेकिन अब अचानक से महोल बदल जाता है, चेंज भी जाता है, क्या होता है, डाउन डॉब दब्रीज, अब हवा चलनी बंद जाती है, अब हुआ जनी बंद जाती है, और शेल्स का अठाथ जो कपड़े होते हैं, जिसके कारण से जो मैस्ट पे कप्ड़े लगे होएते हैं और हवा चलती है और जहां चलता है तो वो अब ड्रॉप डाउन हो गए अर्था नीचे हो गए हैं अडूल्ले बंद हो गए हैं वीनकुल एक तरसे स्थिर हो गए हैं हिलनी रें तो बंद हो गई हैं the cells dropped down और जहांच के जो कपड़े होते हैं मेस्ट के आसपास लगे होई जिसके अंदर हवा आती है और जहांच आगे बढ़ता है तो उसको cells कहते हैं तो the cells dropped down और हवा चलनी बन हो गई है तो कपड़े भी लटक गए हैं रथा down हो गए हैं twice said as said could be twice लिखा है मतलब it was यह शौट फॉर्म में लिखा हुआ है twice said as said could be और अत्यदिक उदासी चाही हुई है यहांपे and we did speak only to break the silence of C और हम बोल रहे हैं वही आवाज जो C है वहाँपे सुनाई दे रही है इसके अलावा कहीं पे किसी तरह की कोई हाँपे नहीं है अर्थात हम भी वहाँपर हैं बाकी कोई नहीं है और जो C है वो भी बिल्कुल silent हो गया है अर्थात movement बन हो गया है हाँपे बन हो गयी है good south wind थी या जो good wind थी उनकी जो good breeze थी वो चलनी बन हो गयी है all in a hot and proper sky the bloody sun at noon सारा आस्वान तांबे के रंग जैसा हो गया है अर्थात लाल हो गया है ओपर sky अर्थात लाल रंग का हो गया है और hot अर्थात गरम हो गया है the bloody sun at noon और दोपर में सूरज जो है वो bloody अर्थात लाल दिखाई दे रहा है मतलब गर्मी लगरी की right above right above the mast did stand और जो सूरज है वो mast के ठीक उपर की तरफ दिखाई दे रहा है noon के टाइम में अर्था दोपर में no bigger than the moon और सूरज मून के size का हम को दिखाई दे रहा है और मून से बड़ा नहीं है day after day day after day दिन बदिन अर्था दिन गुजरते गए we stuck हम अटके हुए थे nor breath nor motion और किसी तरह से कोई हवा नहीं चल रही थी नहीं कोई गती वहां पर थी as idle as painted ship upon the painted ocean और समुद्र में ऐसा लग रहा था जैसे कि वो ship है वो कोई painting हो कोई picture हो जैसे कोई picture में कोई भी चीज स्थिर रहती है वैसे ही वो जहां था वो भी समुद्र के अंदर स्थिर था और ocean था वो भी पुरा स्थिर था तो ocean स्थिर है ocean भी still है ocean में भी कोई moment नहीं है और अगर ocean में कोई moment नहीं है तो जो ship है उसमें भी कोई movement नहीं है इस बात को समझाने के लिए जो poet है उसमें बहुत ही अच्छी line लिखी है Samuel Taylor College ने जो कि उसका poet है similarly है यहाँ पर as idle as a pentate ship कि ship ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई painting हो और समुद्र भी ऐसा ही लग रहा है कि कोई painting की हो तो दोनों बहुत ही ज़्यादा स्थिर है यह बताने के लिए उन्होंने यह line लिखी है कि जहाँ भी समुद्र में painting की तरह स्थिर था और समुद्र भी painting जैसा लग रहा था water water everywhere and all the boards did shrink सब तरफ पानी ही पानी था all the boards did shrink और सारे boards जो भी थे जहाँ जमें वो भी सुखने लग गए थे जो जहाँ को तेरने बगरा में मदद करते हैं ऐसे जो भी board थे वो shrink हो गए थे अर्थार shrink होना मतब सिकुड जाना तो वो सब सिकुड गए थे water water everywhere nor any drop to drink और सब तरफ पानी ही पानी था लेकिन पीने के लिए एक बून पानी भी नहीं था the very deep did rot of Christ the that ever this should be ज्यादा से ज्यादा जो जहाँ था जो समुद्र था the very deep did rot deep का मतब बता है ocean यहाँ पर the very deep did rot of Christ hey Jesus Christ यह जो ओशन है वह rot हो गया अर्था सड़ गया है एसा सब को लग रहा था that ever this should be जितना से ज्यादा से ज्यादा हो सके उतना ही यह ओशन जो है rot हो गया था अर्था सड़ गया था एसा करके सब लोग बहुत दुख मना रहे हैं यह slimmy things did crawl और slimmy things अर्थात जो कीडे होते हैं जो की कीचड में crawl करते हैं अर्थात रेंगते हैं with legs अपने पेरों से upon the slimmy sea slimmy अर्थात कीचड वाला जो समुद्र है उस कीचड वाले समुद्र में जो कीचड वाले कीडे हैं वो वहाँ पर अपने legs अर्था पेरों से रेंग रहे हैं, ऐसा सबको मैसुस हो रहा था, ये slimmy things, slimmy things मतलब कीचड़ वाले कीड़े, slimmy things did crawl with legs upon the slimmy sea, तो कीचड़ वाले कीड़े वहाँ पर रहेंग रहे थे, कीचड़ वाले समुद्र पर, about, about, in real and route, real and route का मतलब यहाँ पर है a type of dance, यह एक तरह का dance है, the death fire danced at night, about, about, in real and route, the death fire danced at night, मोथ की जो आँग है, वो सब तरफ dance कर रही थी, ऐसा हमको लग रहा था, अर्था था हमको ऐसा लग रहा था, कि चारो तरफ हमारे मोथ ही मोथ है, ऐसा मैसूस हो रहा था, the water like, which oils burnt green, blue and white, और समुद्र का पानी जो था, वो हमको विच, विच अर्था जादूगर्नी, बुद्नी, तो जादूगर्नी के तेज जैसा समुद्र का पानी हमको लग रहा था, यहाँ पर भी like का यूज की है, तो सीमील है, कि समुद्र का पानी कैसा लग रहा था, और समुद्र का पानी हमको लग रहा था, कि समुद्र का पानी हमको लग रहा था, और सम अर्था कुछ नाविक, कुछ जो सेलर्स के उनको एंसा लग रहा था, उनको एंसा सपना आ रहा था, कि of the spirit that plagued us so, कि कोई spirit, कोई आत्मा जो है, वो हमको यहाँ पर तंग कर रही है, और अलग अलग तरह के लोगे हैं, तो सब तरह के लोगों को अलग-अलग महिसुस हो रहा है, किसी को वीच का ओल जैसा लग रहा है, किसी को लग रहा है, कि जो कोई spirit है, कोई आत्मा है, वो हमको प्लैक कर रही है P-L-A-G-V प्लैक करना मतलब परेशान करना तो प्लैक कर रही है ऐसा लग रहा है 9 फैंथम फैंथम का मतलब बता है समुद्र की गहराई में अपने का एक तरीका है तो 9 फैंथम डीब He had followed us यहाँ पे spirit के लिए दे रखा है कि नौ फेंदम नीचे समुद्र के गहराई में से वो आत्मा जो है वो हमारा पीछा कर रही है और आत्मा पीछा किस जगह से कर रही है From the Land of Mist and Snow जो mist और snow जब हमको पहले पहले दिखा था उस समय से वो जो आत्मा है, वो समुध्र की गहराई से हमारा लगातार पीछा कर रही है और हमको प्लैग अर्थात परेशान कर रही है तो कुछ को लग रहा है कि विच के ओईल जैसा लग रहा है समुध्र और कुछ लोगों को इसा लग रहा है कि कोई spirit है कोई आत्मा है वो हमको तंग कर रहे हैं समुद्र की गहराई से And every tongue through utter drought was withered at root और हर तंग अर्थाद हर जुबान जो है जबान जो है वो सुखे के कारण ब्राट का मतलब बता है सुखा was withered at the root हर जबान हर आदमी बिल्कुल चुप था हर आदमी की जबान थी हर सेलर की जबान थी वो बिल्कुल चुप थी क्योंकि सब उनको सुखा सुखा लग रहा था उनका गला सुख गया था और हम कुछ भी नहीं बोल सक रहे थे हमको ऐसा लग रहा था कि हमारी जो आवाज है यहां पर गले में जो है वो चौक हो गई है बिल्कुल ही अटक गई है ऐसा उनको लग रहा था क्योंकि उनका गला सुख गया था अब ओल्ड और यंग जो भी सेलर्स थे जहांज में उन सभी लोगों ने एंसियंट मेरिनर को एक अजीब सा लुक दे दिया इसे जो भी क्रिश्चन होते हैं वो गले में क्रोस लटकाते हैं तो उस क्रोस की जगह पर इसे जगह पर क्रोस का मतलब होता है कि क्रोस की जगह पर the albatros about my neck was hung मेरे गले में सभी लोगों ने मिल करके albatros को टांग दिया कौन सा albatros जो albatros मैंने मार दिया था उस albatros को सभी जो भी young और old जो भी लोग उस ship में थे उन सभी ने मिल करके मुझे पर गुस्सा हो करके उस मरे हुए albatros को मेरे जो neck अर्थाद गला है उसमें hung करती अर्थाद टांग दिया था instead of cross अर्थाद गले में क्रोस की जगह पर albatros मुझे टांग दिया गया था तो दोस्तो इस तरीके से यह हमारी poem थी The rhyme of the ancient mariner यह खतम हो जाती है और इसकी ending कहां पर होती है कि ancient mariner के गले में वहाँ मरा हुआ albatros होता है तो सभी जो दूसरे old और young mariner होते हैं वो सब मिल करके वो मरा हुआ albatros ancient mariner के गले में टांग देते हैं और इस तरीके का उसको एक evil look एक बुरा look दे देते हैं और यह उसके लिए उसके पाप की सजा है असा और लूसरे mariner मात दे हैं इसके पाप की सजा यह है उसके गले में कुछी चीच टांग दी जाए जो उसने किया है जो उसने बुरा काम किया है उस पाप पाप को ओसके साथ हमेशा के लिए जोड़ दिया जाए ताकि वो उस पापको बार-बार याद करता रहे हैं तो दोस्तों ये थी हमारी पोयम The Rhyme of the Ancient Mariner आपको अगर ये पोयम पसंद आई है तो आप लोग इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि ज्याद से ज्यादा बच्चे इसका बेनिफिट ले पाएं और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साइड में बैल का आईकन आता है उसको भी प्रेस करें ताकि इस जो बसिस्ट अकेडमी चैनल है इस चैनल से आपको जो भी और भी नए अपडेट्स हैं